जीमेल बनाने के लिए मैं आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पे लेके चलता हूँ। तो ये मैंने अपने मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर लिया है। नया जीमेल बनाने के लिए हमें सबसे पहले इस गूगल पे जाना होगा। गूगल पे क्लिक करते ही हमें कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। फिर हमें ये कोने पे इस प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है। फिर हमें यहाँ ये जो एरो बना है इस पर क्लिक करना है और ये नीचे यूज़ विदाउट एन अकाउंट के नीचे लिखा हुआ है ऐड अनअदर अकाउंट। हमें नया अकाउंट बनाने के लिए इस पर क्लिक कर देना है। फिर हमें ये गूगल पे क्लिक करना है। उसके बाद हम फिंगर लगाए होंगे तो ये फिंगर मांगेगा और पासवर्ड लगाए होंगे तो ये पासवर्ड मांगेगा। हमें इसे अनलॉक कर देना है। फिर हमें यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन आते हैं, पहला है फॉर my personal use, दूसरा है फॉर my और my business. तो हमें ये पहले पे क्लिक कर देना है फॉर my personal पे। अब हमें अपना फर्स्ट नाम डाल देना है, जो आपका नाम हो आप वो डाल दीजिएगा। मैं जैसे यहाँ पे कुछ भी डाल देता हूँ, जैसे यहाँ पे मैं ये अर्जुन लिख दिया और ये नीचे कपूर लिख दिया। फिर हमें नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद हमें यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देना है कि हम कब पैदा हुए हैं। जैसे मैं यहाँ पे कुछ भी डाल देता हूँ, आपको बनाने के लिए दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं कुछ भी डाल देता हूँ। जेंडर आपको चूज़ कर लेना है, आप मेल हैं या फीमेल हैं। तो मैं मेल हूँ, यहाँ पे मैं मेल चूज़ करूँगा। फिर हम नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे यूज़ मोबाइल लिखा हुआ है, हमें यहाँ पे क्लिक कर देना है। फिर हम यहाँ पे यस यूज़ नंबर पे क्लिक करेंगे। ये थोड़ा सा समय लेगा, नेटवर्क स्लो है मेरा इसलिए। ये देखिए लिखा हुआ है यूज़ email, दूसरे साइड लिखा हुआ है गेट कोड। तो हमें गेट कोड पे क्लिक कर देना है। हमें यहाँ पे एक कोड आएगा, वो मोबाइल नंबर चालू रहना चाहिए और आपके पास होना चाहिए जिस मोबाइल नंबर से आप अपना जीमेल बनाएं। तो हमें सिंपल से इस गेट कोड पे क्लिक कर देना है। ये देखिए ये ऑटोमेटिक, अगर आपकी सिम लगी होगी उसी मोबाइल में तो ये ऑटोमेटिक उस कोड को ले लेगा, नहीं तो अगर आपके मोबाइल में वो सिम नहीं होगी तो फिर आपको जिस मोबाइल में वो सिम होगी उसमें से कोड आपको देखकर इसमें डालना पड़ेगा। फिर हमें नीचे आना है और ये I agree पे क्लिक कर देना है। अब हमें यहाँ पे अच्छा से एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड डालना है। देखिए ऊपर लिखा हुआ है create a strong password with a minimum of letter, number and symbol. Password में लेटर हो, नंबर हो और सिंबल हो। ये मैंने पासवर्ड डाल लिया। अब इसके बाद हमें यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है।
और ये देखिए यहाँ पे आपका जीमेल बनके आ गया। जीमेल एड्रेस यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है kapoorarjun6215@gmail.com। आप चाहें तो इसे बदल भी सकते हैं, अगर आपको ये नहीं चाहिए, आपको ये पसंद नहीं है तो आप चाहें तो अपने मन मुताबिक अपने पसंद के अनुसार आप इसे रख भी सकते हैं। यहाँ पे इसे बदलने के लिए एडिट your Gmail address पे क्लिक करना है। अब आप यहाँ पे देखिए उसके नीचे एक और जीमेल आ गया। अगर आपको ये भी ना अच्छा लगे, आपको नया ही बनाना है, अपने अनुसार बनाना है, तो हमें यहाँ पे थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जहाँ पे क्रिएट लिखा हुआ है। ये ऐसे अर्जुन कपूर। अब मैं आगे 1 2 3 4 डालूँगा, 1 2 3 4 5। अगर ये अवेलेबल होगा तो ये हमें मिल जाएगा, नहीं तो ये गलत बता देगा। हम यहाँ पे इसके लिए डन करेंगे। देखिए that user name is taken try another, मतलब इस नाम से किसी और का है तो हमें ये नाम नहीं मिलेगा। तो हम यहाँ पे कुछ और ट्राई कर सकते हैं। वैसे मैं बैक करता हूँ, मैं इसे ही रखता हूँ और इसे नेक्स्ट कर देता हूँ। इसके बाद हमें नीचे आना से यहाँ पे I agree पे क्लिक कर देना है। ये थोड़ा सा समय लेगा और आपका जीमेल बनके रेडी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।